ये एक और प्रॉब्लम है जिसमें कि सुपर नोड प्रॉब्लम है ये। यहाँ पर आप देखेंगे कि V2, V1 और V2 node के बीच में 2 ओम का रेजिस्टेंस है, लेकिन V2 और V3 के बीच में 5 वोल्ट है। अब इसमें आप ये देखिए कि V1 और V2 जो नोड वोल्टेज है उसके बीच में करंट I1 है, और हम I1 को हम बता सकते हैं कि ओम्स लॉ के according I1 is equal to V1, it is flowing from V1 to V2, from higher potential to lower potential, so V1 minus V2 upon 2। लेकिन हम जो है करंट जो है हम क्या बताएँगे, हम यदि केसीएल लगाएँगे V2 और V3 के बीच में तो हम क्या बताएँगे कि क्या करंट है V2 और V3 के बीच में। कई तरीके कई तरीके हैं निकालने के लिए, लेकिन हम केसीएल नहीं लगा सकते V2 और V3 के बीच में। तो हम क्या करते हैं, एक सुपर नोड बनाते हैं। सुपर नोड का मतलब क्या होता है, जैसे कि आपने, आप समझिए कि वो 5 वोल्ट है नहीं, एक कॉमन नोड है। V2 भी एक नोड कॉमन नोड है, V2 और V3 एक सिंगल नोड बन चुका है, और हम उस तरीके से हम इसको सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर क्या है, voltage source is connected between a non reference node जो आपका ग्राउंड है and the reference node V1 है। The non reference voltage is equal to the magnitude of voltage source and the number of unknown non reference node is reduced by 1। तो आप इसको पढ़िएगा और मैंने बता दिया है इसके पहले। तो अब नेक्स्ट, अब यहाँ पर हमने सॉल्व किया है इसको Nodal Analysis से यूज करके हमने, अ, V1, V2, V3 node voltage निकाला है। अब आप देखेंगे, देखेंगे यहाँ पर कि V1 जो नोड वोल्टेज है वो already it is given that it is 10 volt, so we directly get over here V1 is equal to 10 volt. Now applying KCL at node V2 and V3 which forms a super node. तो KCL हम लगाएँगे V2 and V3 पे, तो I1 and, uh, I4 are the entering currents and I2 and I3 are the leaving currents. यदि आप लीविंग को पॉजिटिव मानना चाहते हैं और एंटरिंग को नेगेटिव मानना चाहते हैं तो वो भी मैंने लिखा है इक्वेशन कि I1 is entering तो नेगेटिव है, it is minus I1, leaving positive so plus I2, entering minus I4 and leaving plus I3 positive. Finally मैंने इक्वेशन लिखा है according to equation 1, that is I1 plus I4 is equal to I2 plus I3. I1 क्या है? It is the current flowing from V1 to V2, so it is V1 minus V2 upon 2.
I four क्या है? Current flowing from V one to V three, तो मैंने V one minus V three upon four लिया है। आई टू क्या है? Current flowing from V two to zero, so it is V two upon eight. और आई थ्री क्या है? Current flowing from V three to zero, so it is V three upon six. और हमें ये एक, ये इक्वेशन नंबर वन है, हमें एक और इक्वेशन चाहिए सॉल्व करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर दो अननोन है we to और वी थ्री. ध्यान रखिए जितने अननोन्स अननोन्स होते हैं उतने इक्वेशन सही होते हैं आपको। तो एक, एक इक्वेशन तो मिल गया। सेकंड इक्वेशन जो है आपका सुपर नोड से हमेशा बनता है। आप ये देखिए फाइव वोल्ट में पॉजिटिव का है we to side है, नेगेटिव का है वी थ्री साइड है, तो हम लिखते हैं V two minus V three is equal to five volt. ये तरीका होता है सॉल्व करने का। सॉल्व कीजिए, साइमल्टेनियस इक्वेशन है, सॉल्व कीजिए और we to और वी थ्री निकालिए। ये एक और एग्जाम्पल है जिसमें कि आपको नोड वोल्टेज निकालना है वी वन और वी टू. तो हमने के सी एल लगाया है और यहाँ पर आप अगेन देख सकते हैं कि वी वन और वी टू जो है वो सुपर नोड बन रहा है, क्योंकि वी वन और वी टू के बीच में वोल्टेज है। हम जो है यहाँ जब के सी एल लगाएँगे तो वी वन और वी टू के बीच में हम करंट हम नहीं दे पाएँगे। तरीका है, कई तरीके हैं निकालने का, लेकिन फिलहाल जो है हमारा के सी एल यहाँ पर नहीं लग पाएगा, क्योंकि के सी एल लगाने के लिए current is equal to V upon R, तो रेजिस्टेंस यहाँ पर है नहीं, तो यहाँ पर इसलिए हम सुपर नोड लगा रहे हैं। वी वन और वी टू के बीच में हम एक सुपर नोड लगा रहे हैं। तो assuming it to be a common node, तो वी वन पे माइनस टू एंटर कर रहा है, करंट I one leave कर रहा है, entering negative leaving positive. V two पे आई टू लीव कर रहा है तो हमने पॉजिटिव ले लिया, सेवन अगेन लीव कर रहा है तो हमने प्लस सेवन लिया है। सॉल्व कर लिया हमने। अब आप सुपर नोड पे आइए। सुपर नोड पे क्या है, टू वोल्ट है, टू वोल्ट का प्लस कहाँ पर है, we to side है, नेगेटिव कहाँ है, वी वन साइड पे। So it is V two minus V one is equal to two volts. यही सुपर नोड का जो फिगर है मैंने नीचे एक और ड्रॉ किया है, किस तरीके से मैंने वी वन और वी टू को दोनों कंबाइन करके मैंने दिखाया है, और आप देख सकते हैं कि वही के सी एल जो है वो यहाँ पर भी फुलफिल हो रहा है। अब यहाँ पर है write the node voltage equations and find out the currents in each branch. क्या करना है आपको, नोड वोल्टेज निकालना है, वी वन we to निकालना है और करंट्स इन ईच ब्रांच यानी कि I ten, I three, I five, I one सब निकालना है। तो तरीका क्या है नोड Nodal Analysis के लिए कि हम V1 पे नोड V1 V2 दो नोड है, नीचे में ग्राउंड पोटेंशियल है जीरो है, तो at node V1 we say that 5 entering है और लीविंग क्या है I ten plus I three. I ten जो है वो we one upon ten है, I three क्या है that is the current flowing from V one to V two, so it is V one minus V two upon three. इसी तरीके से K C L at V two हमने लिया है, that is entering is I three, leaving is I five plus I five, I five plus I one, it is leaving. I three current जो एंटर कर रहा है it is flowing from V one to V two, so it is V one minus V two upon three. I five क्या है, it is V two flowing from V two to zero, so it is V two upon five. और I one क्या है, current flowing from V two to ten volts. यहाँ पर ग्राउंड पे नहीं है, ग्राउंड पे भी जाएगा वो, तो आप चाहें तो इसको V two minus ten minus zero भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता इसमें। So it is V two minus ten. यहाँ पर ये ध्यान देने वाली बात यह है कि इनकेस टेन वोल्ट जो है वो रिवर्स साइड हो जाता है, that is minus terminal ऊपर है प्लस नीचे है, तो वो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि then it becomes V two minus of minus ten, वो ध्यान दीजिएगा। So it is V two minus ten upon, फिलहाल तो I one is V two minus ten upon one. इसको मैंने सॉल्व किया है और, अ, सॉल्व यहाँ पर दिया हुआ है, आप इसको देखिए और समझिए, पॉज कीजिए। वही जो मैंने क्वेश्चन जो पहले लिखा है वही क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है, इसलिए आप इसको कॉपी में उतारिए, देखिए, समझिए। और finally V one nineteen point eight five आता है, V two ten point nine volts आता है, और individual branch currents I ten, I three, I five, I one जो है यहाँ पर निकाला हुआ है। That is I ten is one point nine eight ampere, I three is two point nine ampere, I five is two point one ampere and I one is zero point nine ampere. देखिए और सॉल्व कीजिए। अब यहाँ पर जो है सुपर नोड के स्टेप्स हैं यहाँ पे, उसको आप पढ़िए। और अब यहाँ पर इस फिगर में आप देखेंगे तो we to और we three के बीच में वोल्टेज सोर्स है, तो we to और we three का सुपर नोड बनता है। नेक्स्ट, यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि V one, V two, V three ये दो नोड वोल्टेजेस है और एक ग्राउंड पोटेंशियल है। आपको यहाँ पर आपको V one, V two and V three निकालना है।
तो हम क्या करते हैं कि एट we one पे हम कहते हैं कि I ten current is equal to current leaving I three plus I two. I ten is the ten ampere, I three current is flowing from V one to zero, it is V one upon three, और I two current is flowing from V one to V two, so it is V one minus V two upon two. Next V two और we three के बीच में वोल्टेज सोर्स है, रेजिस्टेंस तो है नहीं, तो it forms a super node, क्योंकि केसीएल हम नहीं लगा सकते। तो by KCL at V two and V three we get the I two. अब यहाँ पर एक तरीके से मैंने और सॉल्व किया है कि ये जो करंट्स जो हम यहाँ पर शो करते हैं आई टेन, I three और आई टू, ये दिया हुआ नहीं है। आई टेन तो दिया हुआ है, बाकी करंट्स I three और आई टू में currents whether it will flow from positive side to ground potential और it will flow other way round from ground potential to V one, ये हमें नहीं पता। ये जो करंट्स जो मैंने यहाँ पर रेड से शो किया है, ये करंट हमने एज्यूम किया है। तो करंट का डायरेक्शन आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हैं। आप चाहें तो we one पे जो हमने K C L at V one लगाया है, आप आई टू करंट को आप एंटरिंग ले लीजिए। तो जब एंटरिंग, एंटरिंग एट we one लेंगे तो क्या हो जाएगा, V two at higher potential हो जाएगा, V one at lower potential हो जाएगा। So it will become V two minus V one upon two. तो ये आप, हमने ये करंट एज्यूम किया, इस करंट एजम्पशन के हिसाब से हम जो है इसमें इक्वेशंस बनाते हैं। और फाइनली जो निकल के आई टू की वैल्यू एक पर्टिकुलर आंसर निकल के आएगा। यदि वो पॉजिटिव हुआ तो ठीक है, तो we one से we to जा रहा है, नेगेटिव हुआ तो we to से we one जा रहा है। ये तरीका होता है इसको सम-, समझने का। अब क्या है, by K C L at V two and V three. तो यहाँ पर we to और we three एक कॉमन नोड मानते हैं हम। We to पे दो करंट्स है, आई टू और I one हमने लीविंग लिखा है। We three पे again I five and I two dash, मैंने दो करंट है यहाँ पर I two and I two dash, तो मैंने इसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए आई टू डैश लिया है। Starting with V two node में I two current, I two current हमने एज्यूम किया flowing from V two to V one, so it is V two minus V one by two. I one क्या है, V two to zero, so it is V two upon one. I five क्या है, it is V three to ten volts and then to zero volt ground potential, तो it is V three minus ten by five. And finally आपके पास आई टू डैश है, that is V three to ground potential, so it is V three upon two. अब सुपर नोड का भी एक बनता है, तो सुपर नोड का जो इक्वेशन बनेगा, आप देखिए ट्वेंटी वोल्ट्स कहाँ पॉजिटिव है, we to से पॉजिटिव है, नेगेटिव कहाँ है, we three से नेगेटिव है, so it is V two minus V three is equal to twenty volts. इसके बाद साइमल्टेनियस तीन साइमल्टेनियस इक्वेशन है, solve for V one, V two and V three. यहाँ पर भी दिया हुआ है और सॉल्व किया है इसको।